हलो दोस्तो राइधन शाइन्स टो आल गेमर्स दोस्तो आज की समय बड़ी न्यूज यह है अगर आपके पास प्लेस प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो यह बेस्ट ऑप्शन है और बेस्ट डील है जो आप अपना प्लेस्टेशन सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं क्योंकि यह offer मिल रहा है 1499 for 12 months और यह उन लोगों के लिए जिनका सब्सक्रिप्शन expired हो चुका है या फिर वो पहली बार सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो यह offer सिर्फ उन लोगों के लिए applicable है और यह ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि के रीसेंटली प्लेस्टेशन सब्सक्रिप्शन काफी लोगों ने डिसकनेक्ट किया था उनका टोटल 1.3 मिलियन सब्सक्रिप्शन लॉस हुआ है तो इसलिए यह offer मिला है और यह offer काफी अच्छा है और काफी इंट्रस्टिंग है मैं चाहता हूं कि आप यह offer का फाइदा ले और next offer मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो यह का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वो 315 पर वन मिलता है और प्लस यह के स्टोर से आपको जो गेम्स आप डिजिरली पर्चिस करेंगे उस पर 10% डिसकॉर्ड में मिलता है मैं आपको बताता हूं यह के इस पर आएं इंक्लूदीन मतलग जो भी गेम आप प्ली का सब्सक्रिप्शन लें画 तो यह इंदर आप गईव आपको इंक्लूडीन मिलेगा और जिस पर इंक्लूडीन मिलेगा अर्जिस पर टेनोट कर सकते हैं और बहु है उतोससारे आप शुद्देरी में आपको गेमंगे को तकस्र एंविडिया का आती एक स्थटी आगा बंदल पर्चिस करते हैं तो एंविडिया बैटल्फिल 2042 आपको फ्री में देने वाला है अगर आप हॉलो के फैन है तो मैं बढ़ा तो हॉलो इंफिनिटी गेम यही 2021 में हॉलिडे के टाइम आने वाला है रिलीज देट तो फॉर नहीं है पर इसी साल आएगा 2021 में फॉर शॉर अपरडिंग डू जॉब लिस्टिंग रॉकेट लीग अब अंड्रेल इंजिन 5 में मूव हो चुका है अगर आप सोनी के प्लेस्टेशन एक्स्क्लूजिव गेम टाइटल जानते हैं तो आपको एक वाइल नाम की गेम टाइटल के बारे में मालम होगा कि जो प्लेस्टेशन एक्स्क्लूजिव है वो अभी डिले हो चुका है और मैं आपको बता तो अगर आप कॉल अप्डूटी बैंड़ा देना चाते है तो उसमें जॉम्बी का भी एक मोड रहता जो आने वाला है जल्व अगर हम बात तो एक्सबस सिरिस की एक्सबस सिर्यस का जो डाइच बोड आने वानाיס दैस पोड अपग्रेद हो रहा है और वह डाइच बोड़ मत अपग्रेड होतार बनने वाला है तो देखते हैं ये कब तक और कब इंका ट्रेलर आएगा जैसे अपडेट आएगा इसके बारे में हम आपको दरूर बताएं कि काई रिम का एनुवर्सिरी एडिशन जो आने वाला है 11 11 2021 को ऑन दी सेम डे विज वस रिलीस 10 यर अलियर मुझे ऐसा लग रहा है कि रॉक स्टार और बतिस्टा वाले लोगी अपने 10 साल पुराने वाले गेम वापिस रिलाउंज कर रहे हैं नेक्स जेन पर वही गेम के उफर रेविन्यू कमा रहे हैं मुझे ऐसा लगता है जहां तकी मेरा थोटे टॉक स्टार का जीडिये देख लिए जो दस साल पहले रिलीज हुआ तो वह अभी भी हम वही गेम खेल रहे हैं और वही बतिस्टा वाले भी स्काइरी जो दस साल प अब एपिक स्टोर में अपने फर्स पार्टी के चार चार गेम्स डाले हैं तो उसकी लिए 200 मिलियन अमाउंट दिया गया है यह काफी बड़ा अमाउंट है पर फर्स पार्टी के गेम्स कौन-कौन से होते ही अभी लिस्टिंग नहीं हुआ है जब वह एपिक स्टोर प्या अभी अफिक स्टेश्व